जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए बीए सेकेंड ईयर से संबंधित आपके लिए जो पर्यावरण विषय है आपका, उससे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जो है विकल्प, सही सही विकल्प टाइप के आपके लिए क्वेश्चन लाए हैं, जो बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें, इनमें से ज़रूर आपके लिए जो पर्यावरण का बीए सेकेंड ईयर का जो पेपर होगा उसमें पर्यावरण का जो पेपर होगा उसमें से इसी में से उसमें ज़रूर उसमें जो विकल्प आते हैं इसी में से आते हैं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है आपके लिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको जो है सर्च करना होगा आई ए एस स्टडी ट्रैक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो ये वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह पर्यावरण से संबंधित बीए सेकेंड ईयर की। तो चलिए आज का अपना जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण शब्द किस भाषा के शब्द से बना है। तो किस भाषा के शब्द से बना है, तो आपका जो राइट आंसर होगा पर्यावरण शब्द किस भाषा के शब्द से बना है, तो वह बना है फ्रेंच। विकल्प नंबर बी जो है आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण का घटक है। तो यहाँ पर आपको पर्यावरण का घटक बताना है। तो आपका जो राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, यानी कि भूमि, जलवायु, जल एवं वायु और जैविक प्राणी। यह जो उपरोक्त सभी वाला आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण का घटक है, उपरोक्त सभी जो है आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक पर्यावरण का अंग है। तो अंग बताना है, स्थलमंडल, वायुमंडल, जलमंडल, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही है। पर्यावरण के संबंध में कौन निम्नलिखित में से कौन सा जो तथ्य है वह सही है। तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सा, यानी कि पर्यावरण अजैव और तथा जैविक तत्वों का समूह है। पर्यावरण जैविक एवं अजैविक तत्वों का समूह है। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण में निम्नलिखित में से कौन से तत्व शामिल हैं। तो कौन से तत्व शामिल हैं आपको बताना है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वह विकल्प नंबर द, यानी कि उपरोक्त सभी, भौतिक तत्व, सांस्कृतिक तत्व और जैविक तत्व, उपरोक्त सभी जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण पर खालिस्तान अधिकार है मानव का, जंतुओं का, वनस्पति का या समस्त जीवों का।
तो आपका जो राइट आंसर है समस्त जीवों का। पर्यावरण पर खालिस्तान का अधिकार है, यानी कि समस्त जीवों का। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति है एकल आयामी, संकुचित, बहुआयामी या द्विआयामी। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? बहुआयामी। विकल्प नंबर बी, विकल्प नंबर बी जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि समस्त जीवधारियों एवं उनके संपूर्ण वातावरण के संबंधों का अध्ययन ही पर्यावरण कहलाता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है टेलर का। किसका है? टेलर का, कि समस्त जीवधारियों एवं उनके संपूर्ण वातावरण के संबंधों का अध्ययन ही पर्यावरण है। यह विचार है जो यह टेलर जी का है। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण को कितने मुख्य समूह में बांटा गया है? तो कितने मुख्य समूह में बांटा गया है? दो। दो मुख्य समूह में बांटा गया है पर्यावरण के जो है समूह है, दो में बांटा गया है पर्यावरण को। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी का ऊर्जा, पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है सूर्य, सितारे, चंद्रमा या उपरोक्त सभी। तो आपका आंसर होगा सूर्य। विकल्प नंबर जो आ है आपका राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी पर सूर्य का मुख्य स्रोत है जो है, पृथ्वी पर ऊर्जा का जो मुख्य स्रोत है वह सूर्य है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वायु प्रदूषण का प्राकृतिक कारण कौन सा है? तो आपको यहाँ पर प्राकृतिक कारण बताना है। तो प्राकृतिक जो कारण है वह है ज्वालामुखी उद्गार। विकल्प नंबर ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, उद्गार, ज्वालामुखी उद्गार। अगला क्वेश्चन है कि शहरों में जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत है। तो आपको शहरों में बताना है, शहरों में जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या है? तो आपका आंसर होगा विकल्प नंबर तीन, औद्योगिक बहिस्त्राव जो है आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है कि उर्वरकों के रसायन जल में पहुँचने से क्या होता है? उर्वरकों के रासायनिक जल, रसायन जल में पहुँचने से सैलाब में वृद्धि हो जाती है, यानी कि विकल्प नंबर आ जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, सैलाबों में वृद्धि हो जाती है उर्वरकों की रासायनिक जल में पहुँचने से। अगला क्वेश्चन है कि अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में वृद्धि का कारण है, तो क्या कारण है? स्वर प्रदूषण। क्या कारण है? स्वर प्रदूषण। विकल्प नंबर चार, या अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में वृद्धि का कारण है तो स्वर प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है कि चेरनोबिल दुर्घटना में व्यापक जनहानि का कारण खालिस्तान था, तो क्या था? तो क्या था? चेरनोबिल जो दुर्घटना हुई थी इसमें व्यापक जनहानि का कारण था खालिस्तान, तो आपका आंसर होगा रेडियोधर्मी प्रदूषण। क्या होगा? रेडियोधर्मी प्रदूषण जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि ठोस अवशिष्टों से सर्वाधिक खालिस्तान प्रदूषित होती है, तो आपको बताना ठोस अवशिष्टों से सर्वाधिक खालिस्तान प्रदूषित होती है भूमि, झील, वायु या ध्वनि। तो ठोस अवशिष्टों से जो ज़्यादा प्रदूषित होती है वह होती है भूमि। विकल्प नंबर ए आपका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि चक्रवातों से सबसे अधिक विनाश किस क्षेत्र में होता है? तो कौन से क्षेत्र में होता है? आपका राइट आंसर है तटीय क्षेत्र। विकल्प नंबर चार कि चक्रवात से सर्वाधिक विनाश किस क्षेत्र में होता है? तो तटीय क्षेत्र में होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह की प्रदूषित जल के प्रयोग से होने वाला प्रमुख रोग खालिस्तान है। तो आपको बताना है प्रदूषित जल से, तो प्रदूषित जल से जो रोग होता है वह होता है विकल्प नंबर सा आंत्रशोथ जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बाढ़ का कारण नहीं है? तो आपको क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना होगा, नहीं पूछा यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा बाढ़ का कारण नहीं है। तो नहीं है तो पौधारोपण, क्या नहीं है? पौधारोपण। विकल्प नंबर तीन जो है आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सात। अगला क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन हेतु अपनाई जाने वाली गतिविधि में खालिस्तान शामिल है। तो क्या शामिल है? उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी जो है आपका राइट आंसर होगा। यानी कि आपदाग्रस्त लोगों का आपदा प्रभावित क्षेत्र से सुरक्षित ठिकानों पर पहुंचाना, आपदाग्रस्त क्षेत्रों में राहत सामग्री तथा सहायता पहुंचाना, आपदाग्रस्त जनमानस का पुनर्वासन, उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी जो है आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर दा। अगला क्वेश्चन है संधारित विकास एक क्या है? संधारित विकास एक है तो अप्रभावी प्रक्रिया, अप्रभावी प्रक्रिया यानी कि विकल्प नंबर बा जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है पुनर्वास का कारण नहीं है, तो यहाँ पर आपको नहीं बताना है पुनर्वास का कारण नहीं है तो वह नहीं है पर्यटन, पुनर्वास का कारण नहीं है पर्यटन, इसका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बा। अगला क्वेश्चन है कि ओजोन परत में सबसे बड़ा छिद्र पाया जाता है भारत में, अंटार्कटिका में, हिमालय में, अमेरिका में। तो आपका जो राइट आंसर होगा अंटार्कटिका में जो है सबसे बड़ा छिद्र पाया जाता है ओजोन परत में। अगला क्वेश्चन है कि नाभिकीय दुर्घटना का उदाहरण है, तो आपको यहाँ पर नाभिकीय दुर्घटना का बताना है। नाभिकीय दुर्घटना का उदाहरण है तो आपका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर चौबीस का वह है चेरनोबिल दुर्घटना, यानी कि विकल्प नंबर सा आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है सौर को मापने की इकाई है, तो सौर को मापने की इकाई कौन सी है? C C M L, decibel या डे, डेसिमल। तो आपका राइट आंसर होगा डेसिबल, डेसिबल यानी कि विकल्प नंबर सा, सा आपका राइट आंसर होगा। स्वर को जो स्वर को मापने की इकाई है वह है डेसिबल। अगला क्वेश्चन है अपना कि चेरनोबिल विस्फोट की घटना हुई थी चेरनोबिल चेरनोबिल विस्फोट हुआ था जो यह कहाँ पर हुआ था? यह हुआ था रूस में। कहाँ पर? रूस। विकल्प नंबर ए जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक कीटनाशक दवाई के किस घटक के कारण भोपाल गैस दुर्घटना में सैकड़ों लोग मारे गए? तो कौन सी है वह गैस? वह गैस है मिथाइल आइसोसाइनेट। विकल्प नंबर बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, मिथाइल आइसोसाइनेट जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनसंख्या समस्या नहीं है? तो आपको नहीं बताना है, जनसंख्या समस्या नहीं है। तो आपका आंसर होगा नगरीकरण। विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी जनसंख्या समस्या नहीं है? नगरीकरण। अगला क्वेश्चन है, हरित गृह प्रभाव का दुष्प्रभाव नहीं है। हरित गृह प्रभाव का दुष्प्रभाव नहीं है, दुष्प्रभाव नहीं है। तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर दा, यानी कि खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि। खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि विकल्प नंबर दा जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि ओजोन परत में क्षय का कारण नहीं है। तो क्या नहीं है? ओजोन परत में क्षय का कारण नहीं है। तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर दा, ओजोन परत में क्षय का कारण नहीं है। तो कीटनाशक रसायन, कीटनाशक रसायन जो है आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी गैस ओजोन परत के लिए घातक है? तो कौन सी गैस है? कौन सी गैस ओजोन परत के लिए घातक है? तो आपका राइट आंसर होगा फ्रीऑन। जो फ्रीऑन गैस है, एक ओजोन परत है जो इसके लिए बहुत ही घातक गैस है फ्रीऑन। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं है? प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं है इमारतें। विकल्प नंबर दा जो है आपका राइट आंसर होगा इमारतें। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अनवीनीकरणीय है? पेट्रोल, जल, भूमि या जल शक्ति। तो आपका आंसर है पेट्रोल। पेट्रोल जो है विकल्प नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा अक्षय संसाधन नहीं है? अक्षय संसाधन बताना है आपको, अक्षय संसाधन नहीं है, नहीं बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा सूर्य ताप। सूर्य ताप जो है आपका सही आंसर होगा। यह अक्षय अक्षय संसाधन नहीं है सूर्य ताप। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत भूमिगत जल स्रोत है? कौन सा स्रोत भूमिगत जल स्रोत है? तो आपका आंसर है नलकूप। नलकूप जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो नलकूप है यह भूमिगत जल स्रोत है। अगला क्वेश्चन है कि कावेरी जल विवाद किन किन राज्यों के बीच हुआ? Most important question, most important question है। और जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
ऐसे ही सभी विषयों के जो विकल्प होंगे बीए सेकेंड ईयर के, तो हम वो सारे के सारे विकल्प आपके लिए लाएँगे। सभी विषय के वीडियो अलग अलग आपके लिए लाएँगे। तो जो कावेरी जल विवाद हुआ था, यह किन किन राज्यों के बीच हुआ था? तो यह हुआ था तमिलनाडु और कर्नाटक। विकल्प नंबर सा आपका राइट आंसर होगा। तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में हुआ था कावेरी जल विवाद। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ खनिज नहीं है? खनिज तो खनिज नहीं है रबड़। क्या नहीं है? जो रबर है यह खनिज पदार्थ नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ खनिज नहीं है? रबर। अगला क्वेश्चन है कि औद्योगिक प्रगति का मुख्य आधार निम्नलिखित में से कौन सा खनिज है? तो कौन सा खनिज है बताना है आपको। तांबा, एल्यूमिनियम, सोना, कोयला। तो आपका कोयला जो है आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दा। दा जो है दा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण से तात्पर्य है। संसाधनों का उपयोग कंजूसी से किया जाना, संसाधनों का अनावश्यकता अनुसार दोहन करना, संसाधनों का उपयोग ही ना किया जाए या संसाधनों का सार्थक और नियोजित ढंग से उपयोग करना। तो आपका विकल्प नंबर दा जो है सही आंसर होगा कि प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण से तात्पर्य है। तो आंसर जो राइट है वह है संसाधनों का सार्थक और नियोजित ढंग से उपयोग किया जाए। अगला क्वेश्चन है अपना कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है? तो खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है, यहाँ पर क्वेश्चन आया है कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है, तो वह नहीं यूरेनियम। यूरेनियम विकल्प नंबर बा जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व में खाद्य समस्या का मूल कारण खालिस्तान है। तो खाद्य समस्या का मूल कारण खालिस्तान है, तो आपका आंसर होगा जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि जो है खा, विश्व में खाद्य समस्या का मूल कारण है। अगला क्वेश्चन है कि ऊर्जा संकट का समाधान है। ऊर्जा संकट का समाधान है तो आपका राइट आंसर है वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत, विकल्प नंबर सा। ऊर्जा संकट का समाधान है वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत। अगला क्वेश्चन है कि पर्वतीय क्षेत्रों में वन विनाश से कौन सा प्रकोप बढ़ा है? भूकंप, भूस्खलन, ज्वालामुखी या चक्रवात। तो भूस्खलन जो है आपका राइट आंसर होगा, भूस्खलन, विकल्प नंबर बा। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल नामक संस्थान स्थित है। तो जो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल जो संस्थान है यह कहाँ पर स्थित है, यह बताना है। तो जो यह संस्था है यह स्थित है नई दिल्ली में, विकल्प नंबर ए जो है आपका राइट आंसर होगा नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है कि प्रदूषण, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ में कितनी धाराएँ हैं? तो आपको धाराएँ बताना है कितनी धाराएँ हैं। तो आपका आंसर है विकल्प नंबर ए चौवन। विकल्प नंबर आ आपका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया गया में पारित हुआ तो उन्नीस सौ बहत्तर में। कब हुआ था? सन उन्नीस सौ बहत्तर में। विकल्प नंबर बी जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण है। भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण क्या है? ग्रीन हाउस गैसें। विकल्प नंबर बी जो है आपका राइट आंसर होगा। भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण ग्रीन हाउस गैसें। अगला क्वेश्चन है कि प्रतिभूमि बनने का मुख्य कारण है। प्रतिभूमि बनने का जो मुख्य कारण है वह क्या है? तो वह है भूमि या मृदा परदन। विकल्प नंबर ए जो है आ, विकल्प नंबर आ राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में पर्यावरण समस्याओं का मूल अधिकार है। तो आपका जो राइट आंसर होगा पर्यावरण नैतिकता का आधार। विकल्प नंबर ब जो है राइट आंसर होगा कि वर्तमान में पर्यावरण समस्याओं का मूल आधार है पर्यावरण नैतिकता का आधार। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय वन अधिनियम पारित हुआ था। भारतीय वन तो यह जो है पारित हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, सन उन्नीस सौ बहत्तर। अगला क्वेश्चन है कि वनस्पतिक लक्षणों में परिवर्तन होता है तो किससे होता है? वनस्पतिक लक्षणों में परिवर्तन होता है मृदा प्रदूषण से। किससे? मृदा प्रदूषण से आपका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन का सब संक्षिप्ताक्षर है तो कहाँ पर है? जल्दी से बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर ए, नाको जो है आपका राइट आंसर होगा। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ए, I am P लगा लेने। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है तो पाँच जून को। विकल्प नंबर ए जो है आपका राइट आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस विकल्प नंबर बा यानी कि दस दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है यदि पृथ्वी के सभी पौधे मर जाएँ तो, यदि पृथ्वी के सभी पौधे मर जाएँ तो अंततः सभी जीव सभी जंतु मर जाएँगे, अंततः सभी जंतु मर जाएँगे। अगला क्वेश्चन, प्राकृतिक आपदा निम्न में से कौन सी नहीं है? तो नहीं पूछा है, प्राकृतिक आपदा नहीं है तो कृषि, कृषि जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, प्राकृतिक आपदा नहीं है। अगला क्वेश्चन है भूकंप तरंगों का मापन निम्नलिखित में से किस यंत्र द्वारा किया जाता है?
तो जो भूकंप तरंगे हैं इनका मापन निम्नलिखित में से किस यंत्र द्वारा होता है? सीस्मोग्राफ। विकल्प नंबर दा आपका राइट आंसर होगा सीस्मोग्राफ। अगला क्वेश्चन है, मरुस्थलीकरण का कारण है। तो मरुस्थलीकरण का जो कारण है वह है वनोन्मूलन। वनोन्मूलन जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस प्रदूषण द्वारा सर्वाधिक बीमारियाँ होती हैं? तो किस प्रदूषण द्वारा सर्वाधिक बीमारियाँ होती हैं? तो जल प्रदूषण। विकल्प नंबर सा, जल प्रदूषण से सबसे अधिक जो प्रदूषण है इससे सबसे अधिक बीमारियाँ होती हैं। किस प्रदूषण द्वारा होती हैं? जल प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में खनिज चक्र कहलाता है। तो प्रकृति में खनिज चक्र जो है वह कहलाता है जैविक जैव जैव भू रासायनिक चक्र। जैव भू रासायनिक चक्र विकल्प नंबर सा आपका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि गैसीय चक्र में निम्नलिखित में से किसका आदान प्रदान होता है? तो गैसीय चक्र है जो, इसमें किसका आदान प्रदान होता है? CO2, यानी कि विकल्प नंबर बी बा जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मरुभूमि के पादप अधिकतर होते हैं, कैसे होते हैं? शाकीय। विकल्प नंबर सा यहाँ से आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कम विकसित संवहन बंडल पाए जाते हैं, तो यह पाए जाते हैं मरुद्भिद पौधों में। विकल्प नंबर आ जो है आपका राइट आंसर होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तिरसठ जो यहाँ पर बहुविकल्पीय टाइप के क्वेश्चन थे, है बहुविकल्पीय क्वेश्चन थे, तो इसमें से जरूर आएँगे आपके लिए। जो पर्यावरण का पेपर होगा, बीए सेकेंड ईयर का जो पेपर होगा, इसमें से जरूर आपके लिए क्वेश्चन जो है विकल्प आते हैं, इसी में से आते हैं। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएँ, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ऐसे ही वीडियो सभी विषयों के जो विकल्प होंगे वह विकल्प है हम आपके लिए लाएँगे। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है और ऑल पर क्लिक करना है ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँचे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रैक, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएँ। जय हिंद।